नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं सब बेहतर होंगे और पढ़ाई लिखाई भी बेहतर चल रहा होगा, किसी को किसी प्रकार का कोई भी समस्या नहीं होगा। तो पिछला दिन भी हमने एक कहानी सुनाया था आपको, और ये जो छोटा छोटा कहानी होता है कहीं ना कहीं हमको अंदर से मोटिवेट रखता है, हमको अंदर से खुश रखता है। तो हमने सोचा कि अगर ये आपके साथ भी शेयर करें तो आपको भी मोटिवेट रखेगी, आपको भी सोचने का तरीका आपका बदलेगी, आपको भी भीतर से खुश रखेगी। तो आज के डेट में एक बहुत ही गंभीर बीमारी से लोग ग्रस्त हो रहे हैं, OVERTHINKING, बहुत ज्यादा OVERTHINKING हो, हो रहा है। तो OVERTHINKING से बचना कैसे है, इस विषय पे हम बात करेंगे। आपको दो चार रूल बताएंगे। इस रूल को अगर आप जिंदगी में फॉलो कर लेते हैं तो गारंटी कह रहे हैं कि आपका OVERTHINKING बंद हो जाएगा। तो अगर हम सबसे पहले बात करें तो किसी भी चीज का, हर एक इंसान का या हर एक चीज का कोई ना कोई ट्रिगर पॉइंट होता है। ट्रिगर, ट्रिगर पॉइंट मतलब कि कहां से कोई चीज स्टार्ट होता है। तो पहला पॉइंट इसमें आता है कि आप अपना ट्रिगर पॉइंट देखिए कि कब आप OVERTHINKING करना स्टार्ट करते हैं। अगर ये चीज आपको पता लग जाए तो वो चीज को आप बंद कर देंगे, आपका OVERTHINKING बंद हो जाएगा। समझ में आ रहा है बात? उसके बाद अगर हम बात करें तो OVERTHINKING कहां से आता है। सेकंड अगर पॉइंट देखें तो परफेक्ट बनने के चक्कर में OVERTHINKING आता है। बहुत ज्यादा अगर परफेक्शन के पीछे भाग रहे हैं आप तो आप OVERTHINKING से ग्रस्त होंगे। तो भाई कोई भी परफेक्ट नहीं हो सकता है, किसी को भी इंसान अगर है तो परफेक्ट हो ही नहीं सकता है, हंड्रेड परसेंट सही नहीं हो सकता है, क्योंकि इंसान है तो गलती करेगा ही करेगा। तो परफेक्शन के पीछे मत भागिए, कोशिश कीजिए कि जो चीजें आप कर रहे हैं उसको बेहतर ढंग से करें, उसमें मिस्टेक्स कम हो, हो भी अगर तो उसके लिए टेंशन ना लें, क्योंकि कोई भी इंसान परफेक्ट बन ही नहीं सकता है। हंड्रेड परसेंट सही हो जाना मतलब वो भगवान बन जाएगा, और हम और आप तो इंसान हैं। तो परफेक्शन के पीछे मत भागिए, जो भी चीजें कर रहे हैं कोशिश कीजिए बेहतर ढंग से करें। अगर हम थर्ड पॉइंट का बात करें इसमें, तो हमारा जो OVERTHINKING होता है वो आता कहां से है? या तो फ्यूचर को लेके आता है, फ्यूचर में क्या होगा, कैसे होगा, या फिर पास्ट को लेकर के आता है कि पास्ट में हमने ये चीजें बर्बाद कर दी, पास्ट में हमने वो चीजें कर दी, पास्ट में हमको ऐसा करना चाहिए था, पास्ट में अगर ये चीज नहीं किए होते तो ऐसा हो जाता। तो ये चीजें बंद करें, प्रेजेंट में जिए, क्योंकि कल आपका गारंटी नहीं है कि कल आपके साथ क्या होने वाला है। तो फिर आप फ्यूचर को लेकर के क्यों परेशान हो रहे हैं? प्रेजेंट में जिए। प्रेजेंट में अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आपका काम है, आपका कर्म है, आपका पढ़ाई, तो प्रेजेंट में पढ़ाई अच्छे से करें। अगर आप कहीं जॉब करते हैं तो प्रेजेंट में आपका कर्म है कि उस जॉब को अच्छे से करें। अगर प्रेजेंट में आप कंपटीशन का तैयारी कर रहे हैं तो आपका कर्म है कि उस पर फोकस करें। तो प्रेजेंट में जिए। अगर कहीं पे भी जा रहे हैं तो उस चीजों को एंजॉय करें। ऐसा नहीं कि पास्ट में हमने ऐसा किया इसलिए प्रेजेंट को भी आप बर्बाद कर रहे हैं, तो ऐसा मत करें प्लीज। हमेशा प्रेजेंट में जिए, अभी जो कर रहे हैं उन चीजों को बेहतर ढंग से करें।
चौथा जो आपका पॉइंट है अगर देखेंगे तो बहुत ही खास पॉइंट है कि हम जो पूरा दिन व्यतीत करते हैं, अक्सर आप देखे होंगे कि रात को बिस्तर पे जाने के बाद लोगों को एक एक दो दो घंटे तक नींद नहीं आती है, बस किसके कारण? OVERTHINKING के कारण। तो अगर हम यहाँ पे बात करें OVERTHINKING का, तो यहाँ पे एक रीजन ये भी है कि हमने जो भी दिन भर में किया होता है, किसी से बहस हुआ है, किसी से आर्ग्यू हो गया है, किसी से डिस्कशन हो गया है, उन चीजों को हम अपने दिमाग में रखते हैं। तो दिमाग में आप जो भी चीजें हैं पूरा दिन में किए हैं, तो रात को सोने से पहले पांच मिनट दें खुद को। खुद से भी अगर कोई गलती हुआ है तो उसको आप माफ कर दे, खुद को बोले कि हमने तुम आप, अपने आप को माफ किया। और अगर दूसरे से भी गलती हुआ है तो उसको बोले, उसके पास जाकर के मत बोले, खुद से ही बोले कि हमने उसको माफ कर दिया। खुद को और दूसरों को माफ करना सीखें, इससे आपको OVERTHINKING बंद होगा। क्योंकि जब हम सोने जाते हैं तो पूरा दिन अगर कहीं बहस हो गया होता है तो फिर उसके बारे में हम सोचने लगते हैं, अगर ये चीज नहीं हुआ होता है या फिर उसकी गलती थी, उसने ऐसा क्यों किया, तो इन चीजों से हमारा OVERTHINKING और बढ़ते जाता है। फिर हम सोचते सोचते कहाँ पहुंच जाते हैं हमको पता भी नहीं चलता। और OVERTHINKING एक ऐसा चीज है जो हमको अंदर से खत्म करता है। क्योंकि अगर कोई भी मशीन है और आप उसको स्टार्ट कर दे रहे हैं और उसमें कोई भी प्रोडक्ट नहीं आ रहा है, कोई भी मैन्युफैक्चरिंग नहीं हो रहा है, कोई भी उसका काम नहीं हो रहा है, कोई भी उससे आउटपुट नहीं निकल रहा है, तो मशीन क्या होगा, थक जाएगा। क्योंकि मशीन में कोई प्रोडक्ट नहीं आ रहा है ना। तो उसी प्रकार से हमारा दिमाग जो है, हमारा ब्रेन जो है, एक मशीन है। और ये OVERTHINKING क्या है, वैसे ही मशीन को स्टार्ट कर लेना, जैसे कि कोई काम नहीं है, कोई हमारा जरूरत का चीज नहीं हो रहा है, लेकिन मशीन जो है स्टार्ट हो रहा है। तो मशीन स्टार्ट रहेगा तो हम थकेंगे, और थकेंगे तो जो हमको करना है उस चीज को हम नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए ये जिंदगी में आज से आदत बना लें कि खुद को और दूसरे को माफ करना सीखे, ताकि OVERTHINKING से आप दूर आए। और पांचवा और सबसे खास और सबसे बेहतरीन नियम है, नेचर को एंजॉय करें। अगर आप देखें कि अगर आपको लग रहा है तो आप सुबह में निकलें या शाम को निकलें, नेचर में जाएं, ग्राउंड में जाएं, टहलें, मेडिटेशन करें, थोड़ा सा नेचर को एंजॉय करें, थोड़ा दोस्तों के साथ समय व्यतीत करें, क्योंकि OVERTHINKING अकेले रहने से ही ज्यादा आता है। तो थोड़ा दोस्तों के साथ समय व्यतीत कर लें। अगर किसी के साथ लग रहा है कि इससे बात करने से हमको खुशी मिलता है तो उससे बात कर लें। नेचर को एंजॉय करें, वॉकिंग पे जाएं, टहलें। तो इन सब चीजों को करने से आपका OVERTHINKING बंद हो जाएगा। और इस चीज को बंद करना इसलिए जरूरी है क्योंकि वही बात अभी बताया हमने कि मशीन को स्टार्ट कर लेना, मशीन को स्टार्ट करके छोड़ देना और कोई भी प्रोडक्ट नहीं, आउटपुट नहीं निकलना। तो उसी प्रकार से आपका ब्रेन है, आप ब्रेन को स्टार्ट करके छोड़ दोगे और कोई भी आपका आउटपुट नहीं निकलेगा तो ब्रेन आपका थक जाएगा, फिर जो आपको काम करना है जिससे आउटपुट निकलेगा वो काम आपका नहीं हो पाएगा। तो इसलिए OVERTHINKING को कोशिश करें जितना जल्दी से हो सके बंद करें, ट्रिगर पॉइंट को देखें, दोस्तों के साथ रहें, दोस्तों के साथ मिलें, अपना काम में व्यस्त रहें, अपने काम में व्यस्त रहे जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके, आपका OVERTHINKING बंद हो जाएगा। ठीक है, तो ये जो नियम है ये आपको कैसा लगा और जो स्टोरी वाला सीरीज है ये आपको कैसा लग रहा है, आप जरूर कमेंट करके बताइएगा। इस चीज को कंटिन्यू किया जाए या नहीं किया जाए, ठीक है, क्योंकि कहीं ना कहीं इन चीजों को सीखने से हम अंदर से बहुत कुछ सीखते हैं, तो हम चाहते हैं कि हम जो भी सीखे वो आपके साथ साझा करें। तो आप बताइएगा कमेंट करके कि ये जो सेशन है वो कैसा है। ठीक है, मिलते हैं फिर अगले सेशन में, अभी के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you.